Hello viewers, welcome back to our YouTube channel Express Printing के यूट्यूब चैनल में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। अभी जो हम इस वीडियो का बेसिकली हमारा जो मतलब है बनाने का, वो इस तरीके के चाबी के छल्ले आपने जो हमसे परचेज किए होंगे। काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम आ रहा था कि सर इस तरीके से आप हर्ट वगैरह में, ओवल शेप में या फिर स्क्वायर, रेक्टेंगल, सर्कल, जो भी हमारी शेप अवेलेबल है हमारे पास, ये सारी की सारी शेप बेसिकली हमारे पास अभी अवेलेबल है। इनका काफ़ी डाउट आ रहा था कि सर इनकी प्रिंटिंग किस तरीके से करनी है, हमें समझ नहीं आ रहा। तो ये वीडियो बेसिकली उन्हीं के लिए होने वाला है कि चाबी के छल्ले किस तरीके से आपको प्रिंट लेना है, क्या साइज रखना है, किस तरीके से आपको कोरल ड्रॉ के अंदर ड्राइव के थ्रू आपको इंपोर्ट करके ड्रैग एंड ड्रॉप करके आपको साइज लेके प्रिंट करना है, पावर क्लिप करके किस तरीके से, पूरा का पूरा वीडियो इसी टॉपिक पे होने वाला है। बहुत डिटेल में वीडियो मैं ये बनाने वाला हूं। इसमें आपको कंप्यूटर से किस तरीके से डिजाइन निकालना है वो भी बताया जाएगा, किस तरीके से आपको टाइम टेम्परेचर सेट करना है, किस तरीके से आपको चाबी के छल्ले मशीन के अंदर रख के प्रिंट करने हैं, एक साथ कितने आप चाबी के छल्ले इसमें रख के प्रिंट कर सकते हो। तो ये बेसिकली उन्हीं के लिए वीडियो होने वाला है। वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को एक्सप्रेस प्रिंटिंग के चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको इसी तरीके की लेटेस्ट वीडियो चाहिए जो TRAINING से रिगार्डिंग हो, अनबॉक्सिंग से रिगार्डिंग हो। तो देखिए ये 5 in 1 machine से बेसिकली मैं प्रिंट करने वाला हूँ, जो मैंने अभी हीट पे लगा दी है। तब तक ये मशीन हीट होती है। 5 in 1 machine Fahrenheit में चलती है। इसका टेम्परेचर भी बताऊंगा किस तरीके से आपको सेट करना है। तब तक ये हीट होती है तब तक मैं इस बता देता हूं आपको कि इन चाबी के छल्लों को, जैसे मैं अभी ये 3 से 4 चाबी के छल्ले प्रिंट करके दिखाऊंगा आपको, जो इस काफ़ी ट्रेंडिंग में रहते हैं। 3 से 4 चाबी के छल्ले ही प्रिंट करके दिखाऊंगा, सारे के सब सेम तरीके से ही प्रिंट होंगे। किस तरीके से आपको साइज लेना वो सब बताने वाला हूं। जब तक ये टेम्परेचर बढ़ता है तब तक मैं आपको दिखाता हूं कि कंप्यूटर से आपको या पीसी से आपको किस तरीके से आपको डिजाइन लेना है, ड्राइव को इंपोर्ट करना है। तो मैं आपको सिस्टम पर लेके चलता हूँ। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ये जो हमारा ड्राइव का लिंक होता है ये वाला, ये ड्राइव का लिंक आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस को देखने को मिलेगा आपको। की चैन का यहाँ पे अलार्म क्लॉक का भी ऑप्शन प्रिंटर के आपको सॉफ्टवेयर भी मिल जाएगा। यहाँ पे हर्ट क्वेश्चन की फाइल मिलेगी। जैसे की चैन का आपको उठाना है तो की चैन का ये पीडीएफ है। इस की चैन की पीडीएफ को आपको इस तरीके से डबल क्लिक करके आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद राइट राइट साइड में आप देख सकते हो यहाँ पे आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड जैसे ही ये होएगा, देखिए यहाँ पे आपका ये डाउनलोड हो चुका है। इसको क्या करना है, क्लिक करना है और इसको ड्रैग करके आपको कोरल ड्रॉ के अंदर लेके आना है। कोरल ड्रॉ बेसिकली मैं सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो ये आपको इस्तेमाल करना है। अगर आप फोटोशॉप में लेना चाहते हो फोटोशॉप में भी कर सकते हो इसको, लेकिन ये इसलिए हमने पीडीएफ बनाया हुआ है ताकि आप इसको फोटोशॉप और कोरल ड्रॉ दोनों में आप इस्तेमाल कर सको। अभी आप देखो यहाँ पे ये सारी की सारी ग्रुप्ड है एक साथ। अगर आप एक को क्लिक करोगे तो सभी की सब आ रही हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको अनग्रुप करना है, इन्हीं पे क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है आपको। फिर आपको क्या करना है, अनग्रुप, अनग्रुप पे आपको क्लिक करना है। अनग्रुप पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे अलग-अलग हो गई है फाइल। ये देखो ये सारी फाइलें अलग-अलग आपकी हो गई हैं। अभी देखो जैसे इसमें से मेरे को कोई भी 3 फाइलें उठानी है, ठीक है, बाकी मैं हटाता हूँ इसमें से एक ये भी हटा देता हूँ, ये भी, ये भी, ये भी, ये सारी हटा देता हूँ मैं। इसमें से अगर मेरे को कोई भी 3 फाइलें अगर आपको चाहिए, जैसे एक मिनट, ये हो गया आपका, जैसे मैं अभी इस पर 4 फाइल कर लेता हूँ, ठीक है।
आपको ये क्या करना है, ये चार फाइल आपको ऐसे करके इधर ले आनी है और ये वाली इधर लेके आनी है आपको, और ये जो डॉट है ये आपको हटा देना है, ठीक है। और ये आपका हो गया अनग्रुप, इसको भी कर दो और इसका ये डॉट भी आप हटा सकते हो, ठीक है। इस तरीके से मैंने ये हटाया। अभी आपको क्या, अभी जो ये फाइल आई हुई है वो एग्जैक्ट वो आई हुई है जिस जिसने भी आपकी एक्सप्रेस प्रिंटिंग से जो कीचेन ली है उसका साइज़ आया हुआ है। अब आपको क्या करना है, कोई भी फोटो उठाना है, जैसे मैंने यहाँ पे ऑलरेडी सेलेक्ट किए हुए हैं फोटो, इसको मेरे को राइट क्लिक करना है, कॉपी करना है और सॉफ्टवेयर के अंदर ला के इसको पेस्ट कर देना है। अभी इस सॉफ्टवेयर के अंदर आपको क्या करना है, इस तरीके से आपको ये लेकर के आनी है, ये लो, इस तरीके से आपको लेकर के आनी है। देखिए अब आप देखिए ऊपर फोटो है और नीचे ये डिज़ाइन है, तो इस डिज़ाइन को हमेशा ऊपर रखना है आपको। तो क्या करना है, डिज़ाइन को क्लिक करना है, कंट्रोल सी और कंट्रोल we, control C करना है और फिर कंट्रोल we करना है, ये आपका डुप्लीकेट बन जाएगा और पहले वाले को क्लिक करके डिलीट कर देना है। डिलीट कर दिया मैंने। और अब आपका क्या करना है, मेरे को इस फोटो को इसके अंदर मेरे को किसी भी तरीके से आपको वो करना है, या फिर एक काम करते हैं, इस फोटो को आप इसके अंदर लेकर के आते हैं। एक मिनट, ये वाला फ़ोटो बेटर आएगा इसके अंदर। इसको कंट्रोल we और कंट्रोल सी करो तो इसकी डुप्लीकेट बन गई, पहले वाली आप डिलीट कर दो। ये देखो इस तरीके से इसको अगर मेरे को इसके अंदर लेके आना है फ़ोटो को, तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इस तरीके से आपको ड्रैग करनी पड़ेगी और ये आपका डिज़ाइन है, इस डिज़ाइन के अंदर इस फोटो को लाना है तो इस तरीके से आप इसकी एडजस्टमेंट कर सकते हो, ठीक है। मतलब डिज़ाइन आपका ऊपर रहेगा और फोटो आपका नीचे रहेगा, ठीक है। अगर फिर आपको क्या करना है, अभी आप देख सकते हो यहाँ पे ये इससे अंदर अंदर आपको फ़ोटो चाहिए, इससे बाहर आपको नहीं चाहिए। तो देखिए सबसे पहली बात तो ये, आपको फ़ोटो पे क्लिक करना है, फ़ोटो पे क्लिक करना है, इस सर्कल के अंदर नहीं करना, मतलब जो ये स्क्वायर बना हुआ है इसके अंदर क्लिक नहीं करना, फ़ोटो के कोने पे क्लिक करना है आपको। आपको ऑब्जेक्ट में जाना है, पावर क्लिक पे क्लिक करना है, प्लेस इनसाइड फ्रेम पे क्लिक करना है और फिर आपको जो आपका इमेज का कटआउट है, टेम्पलेट्स है, उसके अंदर जाके आपको लेफ्ट क्लिक कर देना है। ये आपका रह गया, जो आपका डिज़ाइन है सिर्फ वही आएगा, बाहर का आपका हट जाएगा, ठीक है। ये वाला मैं साइड में कर देता हूँ। अब ये दूसरा चाबी का चल रहा है हमारा, इसमें क्या करना है आपको, इसमें आपको दूसरी फ़ोटो लेनी है आपको। जैसे अभी मैंने ये सेलेक्ट की हुई है, इसको कॉपी करता हूँ मैं और इसको सॉफ्टवेयर के अंदर लेकर के आता हूँ। सॉफ्टवेयर के अंदर मैं इसको लेके आ गया, ये लीजिए इसके अंदर आपको लेके आ गया। और आपको अब जैसे इस पर करना है तो ये देखो फ़ोटो के नीचे चला गया वो, तो फ़ोटो के ऊपर लाने के लिए कंट्रोल सी और कंट्रोल we, duplicate बना लिया आपने और पहले वाली आपने डिलीट कर दी। यहाँ पे इसको लेके आया मैं और आपको इस तरीके से आप फ़ोटो को छोटा कर सकते हैं। कर दिया आपने छोटा और आपका डिज़ाइन यहाँ पे इसको एडजस्टमेंट आप कर सकते हैं। इस तरीके से आपने किया, डिज़ाइन आ गया आपका पूरा का पूरा। अभी आपको क्या करना है, फ़ोटो के कोने पे क्लिक करना है, ऑब्जेक्ट में जाना है, वापस पावर क्लिप पे जाना है, प्लेस इनसाइड फ्रेम पे जाना है और अंदर क्लिक करना है लेफ्ट। ये देखिए आपका ये वाला भी आपका परफेक्ट आ गया, दो गए हमारे। अब तीसरा हम इनमें से कोई सा एक ले लेते हैं, जैसे वरुण धवन का ये फ़ोटो उठा लेता हूँ मैं, कॉपी किया मैंने इसको, फिर कोरल ड्रॉ के अंदर गए, इसको पेस्ट कर दिया। अब ये फोटो काफ़ी बड़ा है तो अभी जैसे हट पे करना है आपको, सपोज किए कंट्रोल सी और कंट्रोल we लिख के बता देता हूँ।
Control C N T R L control plus C copy करना है, फिर कंट्रोल प्लस वी, ठीक है, पेस्ट, कॉपी पेस्ट का ही आपका शॉर्टकट की है। इस तरीके से मैंने कंट्रोल सी करा और कंट्रोल we करता हूँ, ये वाला डिलीट कर देता हूँ। अब इस फोटो को आपको क्या करना है, इसके अंदर एडजस्ट करना है। तो आपको सबसे पहले तो फोटो का साइज़ छोटा करना है। इस तरीके से आप इसका साइज़ छोटा कर सकते हैं। छोटा करने के लिए आपको इसको थोड़ा सा आपको स्ट्रेच करना पड़ेगा। इधर से पहले नीचे ले आता हूँ और फिर आपका इस तरीके से यहाँ पे आपका ये आ गया और इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। और ये आपका डाउन कर दो यहाँ से और आपका यहाँ पे कर दो इस तरीके से, ठीक है, ये परफेक्ट आया। अब आपको क्या करना है इसके लिए, अब अगर आपको इसका डिज़ाइन सेम करना है, आपको फ़ोटो के लिए फ़ोटो पे इस पे इस तरीके से क्लिक करना है आपको और ऑब्जेक्ट में जाना है आपको, पावर क्लिप पे क्लिक करना है, प्लेस इनसाइड, और ये आपका ये भी परफेक्ट आपका आया है, ठीक है। ये तो एग्जैक्ट आपका रहा, ये वाला मैं हटा देता हूँ। अभी मैं तीन आपको करके दिखाता हूँ। सारे के सारे डिज़ाइन सेम तरीके से ही होंगे, ऐसा नहीं है कि आपका अलग अलग होगा, सेम डिज़ाइन सेम सेम तरीके से ही होंगे सारी चीज़ें। अब ये आपका एग्जैक्ट वो आया है जो साइज़ का चाबी का छल्ला या कीचन आपका कटा हुआ है। तो आपको क्या करना है, इसका साइज़ बढ़ाने, थोड़ा सा आपको कुछ सेंटीमीटर इसका साइज़ बढ़ाना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करो और इसको थोड़ा सा साइज़ बढ़ा दो। इसका भी आप थोड़ा सा साइज़ बढ़ा दो, इसका भी आप थोड़ा सा साइज़ बढ़ा दो। इस तरीके से आपने साइज़ बढ़ा दिया। और आपको अब क्या करना है, तीसरी से अगला जो स्टेप है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आपको यहाँ पे मैंने कोने में कर रखे हैं, ठीक है। कंट्रोल पी आपको करना है, कंट्रोल पी आपने करा, फिर उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको प्रिंटर सेलेक्ट करना है। प्रिंटर आपका कौन सा है, जैसे अभी जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, यहाँ पे आपको देखो कंट्रोल पी करने के बाद उससे पहले ये करना है, यहाँ पे आपके ये तीनों जो चाबी के छल्ले आप प्रिंट कर रहे हो वो तीनों के तीनों यहाँ पे आ गए, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, प्रिंटर आपको सेलेक्ट करना है कि भाई आप कौन सा प्रिंटर इस्तेमाल कर रहे हो। अगर आप एल वन थर्टी कर रहे हो तो इस वाले को सेलेक्ट कीजिए, और अगर आप एल एट जीरो फाइव कर रहे हो तो आप इस वाले को सेलेक्ट कीजिए। अगर जैसे मेरा एल एट जीरो फाइव है तो मेरा यहाँ पे रेडी आ चुका है। तो अब आपको क्या करना है, नेक्स्ट प्री प्रेस पे क्लिक करना है, इन फोटोज़ को उल्टा करना है, मिरर इमेज आपको निकालना है इसका। तो मिरर इमेज के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मिरर इमेज के लिए आपको मिरर पे क्लिक करना पड़ेगा। देखो बहुत सिंपल सा प्रोसीजर है, दोबारा बताता हूँ। कंट्रोल पी करना है आपको, प्रिंटर सेलेक्ट करना है आपको जो भी आपका प्रिंटर है, और प्री प्रेस पे जाके इसको मिरर करना है। यहाँ पे आप देखिए, अगर मिरर से पहले दिखाता हूँ, ये फोटो यहाँ पे है और अब मिरर कर दूंगा तो ये फोटो किधर चला गया, इधर, क्योंकि वो उल्टा हो गया है। लेफ्ट राइट दिखेगा, राइट लेफ्ट दिखेगा। प्री प्रेस पे गए आपने, ये काम कर दिया आपने। फिर आपको सेटिंग का बटन क्लिक करना है। सेटिंग के बटन पे जाके आपको यहाँ पे ए फोर सेलेक्ट रखना है, पोर्ट्रेट में सेलेक्ट रखना है, पेपर टाइप को आपको एप्सन मैट रखना है, एप्सन मैट ज़रूरी है, एप्सन ग्लोसी मत कीजिए, आप एप्सन मैट कीजिए। क्वालिटी आपको स्टैंडर्ड रखनी है, स्टैंडर्ड क्वालिटी रखनी है, कलर रखना है। यहाँ पे जितनी कॉपीज़ निकालनी है उतना आप यहाँ पे एक चाहिए या दस चाहिए या दो चाहिए आपको, वो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। जैसे मेरे को अभी एक ही कॉपी चाहिए तो मैं एक पे क्लिक करता हूँ। फिर आपको ओके के बटन पे क्लिक करना है, ओके का बटन क्लिक करा और फिर आपको अप्लाई पे क्लिक करना है और फिर आपको इसमें सिंपल सा आपको प्रिंट की कमांड दे देनी है। अगर आप चाहते हो कि मैं एक बार और बताऊं तो मैं एक बार और आपको बता देता हूं कि क्या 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 है। मैंने मैंने किया है ये कंट्रोल पी किया, L eight zero five printer select किया, प्री प्रेस पे जाके उसको मिरर किया, फिर जनरल पे क्लिक करना है, फिर सेटिंग के बटन पर क्लिक करना है आपको, फिर पोर्ट्रेट ए फोर साइज और यहाँ Epson matte, quality standard, colour ये वाला कलर पे ग्रे स्केल मत करना वरना तो आपका ग्रे में आएगा, कलरफुल फोटो नहीं आएगा। कॉपी जितनी आपको कॉपी चाहिए, ओके, अप्लाई और प्रिंट की कमांड आपको दे देनी है। प्रिंट की कमांड देते ही यहाँ पे एक राइट हैंड साइड में आपका पॉपअप आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि प्रिंटर ने प्रिंटिंग स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे जितना भी है पूरा का पूरा फिल हो जाएगा जब आपकी प्रिंटिंग कंप्लीट होकर बाहर निकल जाएगी। फिर मैं आपको अभी मशीन के पास लेके चलता हूँ कि किस तरीके से आपको प्रिंटिंग पेपर प्रिंट आउट निकलने के बाद किस तरीके से आपको कटिंग करनी है।
ये मैंने प्रिंट निकाल लिए हैं, आपको बताया कि किस तरीके से आपको ये डिज़ाइन निकालना है, वो मैंने आपको बता दिया है वीडियो में, ठीक है। अभी आपको सबसे पहले क्या करना है, ये तीन चाबी के छल्ले मैं सेलेक्ट करके अलग रख लेता हूँ। ये तीन चाबी के छल्ले हैं आपके की रिंग्स, इनको मेरे को प्रिंट करना है। तो आपको क्या करना है, देखो मैंने इसीलिए एक्स्ट्रा निकाला था। अभी देखिए अगर आप ये साइज़ देखोगे तो अगर आप इसके अंदर लेके आओगे तो परफेक्ट आएगा, ये देखिए। और आपका थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा मैंने इसलिए निकाला है ताकि आपका प्रिंटिंग जो का जो एरिया है वो पूरा का पूरा कवर हो जाए। अगर आप सेम साइज़ का निकालते हो ना तो प्रॉब्लम हो जाता है उसमें कि आपका प्रोडक्ट ना मिसप्रिंट होता है या फिर छोटा प्रिंट होता है जो आपका अच्छा नहीं लगता, प्रोडक्ट आपका ख़राब हो जाता है उसके लिए। तो देखिए सबसे पहले आपको ये तीन प्रिंट मैंने निकाली है पेपर पे, सेटिंग वगैरह मैंने आपको बताई दी कि क्या रखनी है। इस तरीके से आपको क्या नाम है, ये देखिए सबसे पहले तो आपको ये निकालनी है, इसके ऊपर से ये आपकी एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन लेयर होती है जो हमारी, ये आपको निकालनी है प्रिंटिंग से पहले। इस तरीके से आपको ये निकाला, ये निकाल दी मैंने इसकी, और फिर आपको निकालनी है दूसरे वाले की। देखिए प्रिंटिंग प्रोसीजर आपके सारी की सारी शेप का सेम होने वाला है, ऐसा नहीं है अलग, क्योंकि शेप आपको प्रोवाइड कर दी गई है तो आप ऐसा नहीं है, आप ये मत रखना मन में डाउट कि भाई ये वाला प्रिंट नहीं करके दिखाया। मैंने आपको एक हार्ड वाला भी करके दिखाया और दो आसान वाले भी मैंने आपको प्रिंट करके दिखाए हैं कि किस तरीके से आपको प्रिंट कर निकालना है। इस तरीके से मैंने ये निकाला और ये निकाला, मशीन भी हमारा रेडी हो गया है। इस तरीके से आप ये देखिए तीन मैंने ये निकाल दी, एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन लेयर मैंने इसमें से हटा दी है। अभी आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको कटिंग करना है। इस तरीके से आपको कटिंग करना है। पेपर का कटिंग मैं कर लेता हूँ। ये देखिए इस तरीके से आपको पेपर काटना है, तीनों के तीनों डिज़ाइन आपको अलग कर लेने हैं इस तरीके से। सबसे पहले मैं लेता हूँ हर्ट का, हर्ट का डिज़ाइन सबसे पहले हम ले लेते हैं। टेप, इसमें आपकी Sublimation Tape का भी इस्तेमाल होएगा, ये Sublimation Tape है, इसका इस्तेमाल होएगा। देखो सबसे पहले आपको डिज़ाइन के ऊपर ये लगाना है इस तरीके। मिरर में मैंने निकाला, बताया मैंने आपको कि मिरर भी किस तरीके से आपको निकालना। अभी मैं इसको बंद कर देता हूँ, काफ़ी साउंड कर रही है। इस तरीके से आपका ये मैंने इसके ऊपर लगा दिया है और अब आपको ये पेपर इस तरीके से देखो, थोड़ा एक्स्ट्रा पेपर है तो आप इसकी कटिंग भी कर सकते हो जो एक्स्ट्रा है। ज़्यादा बड़ा पेपर आपको नहीं चिपकाना है इसके ऊपर।
इस तरीके से आपने ये करा और आपको इस तरीके से यहाँ पे ये बंद करना है। Sublimation Tape का इस्तेमाल करना है पेपर को चिपकाने के लिए। इस तरीके से आपने पेपर को चिपकाया, फिर आपने क्या किया, इस तरीके से आपको अच्छे तरीके से इस पर टेप लगानी है। ये मैंने लगाई तीन तरफ से, पूरा का पूरा आपका चाबी का छल्ला कवर हो गया है। इस तरीके से आपको टेप काटनी है और ये आपको लगा दिया। ये वाला मैंने रेडी कर दिया। अब मैं दूसरा उठा लेता हूँ इसमें, जिसमें अक्षय कुमार का फ़ोटो है। इसको भी आप इस तरीके से लगाइए और आप यहाँ से इसको चिपका दीजिए Sublimation Tape की मदद से। प्रोसीजर सेम है आपका। अगर वीडियो अच्छी लग रही है, समझ में आ रही हैं चीज़ें, तो प्लीज़ लाइक कर दिया कीजिए। कमेंट में बता देना कि अगली वीडियो आपकी कौन से टॉपिक पे आपको चाहिए। ये दो लगा दिए मैंने, तीसरा मैं ये लगा देता हूँ, या फिर आप कोई भी सजेशन आप देना चाहते हो हमें तो वो भी आप कमेंट के थ्रू हमें दे सकते हैं। इस तरीके से आपको मैंने ये वाला भी लगा दिया इस तरीके से, और ये वाला भी मैं इस तरीके से इस पर मशीन अभी मैं रेडी कर देता हूँ। इस तरीके से आप इसको लगा सकते हो, ठीक है। फिर आपको ये तीनों चीज़ें आपकी रेडी हैं, तीनों मैंने रेडी कर दी हैं। Sublimation Tape को मैं इधर रख देता हूँ एक बार, यहाँ पे Sublimation Tape रख देता हूँ मैं। अभी आपको देखो टाइम टेम्परेचर किस तरीके से आपको टाइम टेम्परेचर आपको सेट करना है, यहाँ पे आप दिखाइए। इस तरीके से मशीन आपको ऑन करनी है। जब आप मशीन ऑन करोगे ना तो ये टेम्परेचर आपका तकरीबन 80 टेम्परेचर से स्टार्ट होगा। तो आपको किस तरीके से आपको टेम्परेचर रखना है, टेम्परेचर रखने के लिए आपको ऑन करनी है मशीन। सबसे पहले वीडियो को बहुत ध्यान से देखना आप, ठीक है, तभी आपको समझ में आएगा, क्योंकि काफी लोगों का यही डाउट रहता है कि किस तरीके से आपको टेम्परेचर सेट करना है, कैसे चीजें, ये बहुत डाउट रहता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको मोड का बटन क्लिक करना है। जब आप मोड का बटन क्लिक करोगे तो सेट सेट की लाइट जल गई है, तो ये मिनिमम टेम्परेचर कम से कम मशीन मांगती है। अगर आपको कम करना है टेम्परेचर तो इससे आप कम कर सकते हो, और अगर आपको इंक्रीज करना है टेम्परेचर बढ़ाना है तो आप इससे भी बढ़ा सकते हो। अभी मैं 350 रखने वाला हूँ चाबी के छल्लों के लिए। 350 रखा मैंने, मिनिमम हो गया है। अब जब मैं इसको मोड के बटन को दोबारा क्लिक करूंगा तो ये टेम्परेचर की लाइट जल जाएगी, मतलब मैक्सिमम टेम्परेचर मशीन डिमांड करेगी। मोड का बटन क्लिक करा, टेम्परेचर वाली ये वाली लाइट भी जल गई है, तो मतलब मैक्सिमम टेम्परेचर बढ़ाना हो इससे बढ़ाइए, घटाना हो डिक्रीज करना हो इससे डिक्रीज कीजिए, इंक्रीज करना हो टेम्परेचर इससे इंक्रीज कीजिए। मिनिमम भी हो गया, मैक्सिमम टेम्परेचर भी आपका सेट हो गया। तीसरा आ जाता है टाइमिंग, कि टाइमिंग किस तरीके से करनी है। मोड का बटन एक बार और क्लिक कीजिए, ये आ जाती है आपकी टाइमिंग कि कितने टाइम तक आप प्रोडक्ट को मशीन के अंदर रखना चाहते हो। बढ़ाना हो आप इंक्रीज करना हो इससे कीजिए टाइमिंग, यहाँ पे टाइमिंग की लाइट ऑन हो जाएगी, और डिक्रीज करना हो इससे आप कर सकते हैं। 60 सेकंड में इसके लिए प्रिंटिंग के लिए रखूंगा एमडीएफ के लिए। फिर आपको काफी लोग यहीं पे छोड़ देते हैं मशीन को, आपको यहाँ पे नहीं छोड़ना है मशीन को। आपको क्या करना है, एक बार और क्लिक करना है मोड का बटन इस तरीके से। मोड का बटन क्लिक कर दिया तो अब आपकी मशीन गर्म होना स्टार्ट हो जाएगी। जब आपकी टेम्परेचर पे पहुंच जाएगी तो जैसे देखिए अभी मशीन बीप करेगी,
ये देखिए इस तरीके से बीप करी, इसका मतलब आपकी मशीन 350 टेम्परेचर पर आ चुकी है। अभी ये देखिए साइड में कीजिए इसको मशीन को, और आपको यहाँ पे चाबी का छल्ला, काफ़ी लोगों का क्या प्रॉब्लम आता है, इस तरीके से आप चाबी का छल्ला रखते हैं, इस तरीके से चाबी का छल्ला नहीं रखना है आपको, कीरिंग उल्टा करके इस तरीके से, पेपर की साइड हमेशा ऊपर होनी चाहिए, इस तरीके से आपको रखना है। दो हो गया और आपका ये तीन हो गया। इस तरीके से आपको टेफ्लॉन शीट का भी इस्तेमाल करना है, नीचे आपको टेफ्लॉन शीट का इस्तेमाल करना है। फिर आपको क्या करना है, मशीन को पोजीशन पे लेकर के आना है। देखिए काउंटडाउन अगर आप अभी स्टार्ट करोगे तो ये काउंटडाउन स्टार्ट नहीं होगा। जितना टेम्परेचर आप सेट करते हो, 5 in 1, इस वाली मशीन के 5 in 1 की बात कर रहा हूं, अगर जितना टेम्परेचर आप सेट करते हो उससे एक टेम्परेचर ऊपर होना चाहिए प्रेजेंट टेम्परेचर आपका, जैसे 351 है, अगर मैं इसका काउंटडाउन स्टार्ट करूंगा तो ये स्टार्ट नहीं होगा जब तक ये 351 पे ना पहुंच जाए, ठीक है। अभी देखिए अभी ऑटोमेटिकली पहुंच गया और मैं इसको डाउन कर देता हूं। अब आपकी प्रिंटिंग स्टार्ट हो गई है। सब्लिमेशन प्रिंटिंग, अगर आप एमडीएफ की प्रिंटिंग कर रहे हो, सब्लिमेशन 5 in 1 मशीन की मैं बात कर रहा हूं, उसमें आपको 350 टू 355 टेम्परेचर रखना है नॉर्मल 5 in 1 की, मैं आपको हैवी ड्यूटी की बात नहीं कर रहा हूं। और टाइमिंग जो रखनी है वो रखनी है आपको 60 सेकंड, उसमें आपका पूरा का पूरा प्रोडक्ट आपका रेडी हो जाएगा। उसमें देखिए जैसे मैंने ये आपका प्रिंट नहीं करके दिखाया इस ये शेप का, तो उसकी भी शेप आपकी बिल्कुल सेम आएगी, उसका प्रिंटिंग प्रोसीजर भी आपका सेम है जैसा कि आपका, अ, इस वाली का है, स्क्वायर वाली का है, रेक्टेंगल वाली मैंने करी, हर्ट वाली मैंने करी, तो इनका भी आपका सेम रहता है। और देखिए सिर्फ चाबी के छल्ले नहीं, अगर आप यहाँ पे ये प्रोडक्ट देखिए, एमडीएफ के ये वाले प्रोडक्ट हैं, ये वाले सारे के सारे, ये सारे के सारे ये मोबाइल स्टैंड है, ये सारी की सारी जितने भी आपके एमडीएफ के आप यहाँ पे देख पा रहे हो सारे के सारे आप देखिए, पूरी की पूरी वॉल आप चेक करिए, सारे के सारे आपके एक ही प्रिंटिंग प्रोसीजर से आपके प्रिंट होंगे। ये इस तरीके से आप देख सकते हो, सारे के सारे आपके सेम तरीके से आपके प्रिंट होंगे। यहाँ पे आपकी पूरी की पूरी प्रिंटिंग भी कंप्लीट हो गई है। अब देखिए इससे प्रिंटिंग कंप्लीट है, मशीन बीप कर रही है। लोग क्या करते हैं बिना बीप बंद करे ही उठा लेते हैं, प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो मशीन है उसको तरीके से आपको चलाना चाहिए। सबसे पहले लास्ट वाला बटन क्लिक करना है, क्लिक किया और आपका पूरा का पूरा बीप बंद हो गया। मशीन को बहुत प्यार से आपको पुल करना है। अब टेफ्लॉन शीट इस पर थोड़ा सा चिपक जाता है, इसको साइड में करना है आपको इस तरीके से। और अब आपका छब्बी का छल्ला बिल्कुल रेडी है। मशीन को मैं भी थोड़ी सी देर के लिए बंद कर देता हूँ क्योंकि अभी आवाज़ करेगी वो। इस तरीके से आपको ये चाबी टेप हटाई और आपका ये चाबी का छल्ला रेडी है, एक ही हो गया। अभी मैं आपको तीनों के तीनों दिखाता हूँ अच्छे तरीके से, ताकि आप क्वालिटी का भी पता कर पाओ उस पर कि प्रिंटिंग क्वालिटी भी आपकी बहुत अच्छी आई। यहाँ पे आप देखिए इस तरीके से आपका ये भी रेडी हो गया है, दो आपके रेडी हो गए हैं और तीसरा भी आपका नियरली रेडी ही है। ये देखिए इस पे से मैंने ये हटाया और ये आपका तीसरा भी परफेक्ट प्रिंट आया। अब आप देखिए प्रिंटिंग क्वालिटी आप देख सकते हो कितनी इनकी बेहतरीन आई है। तीनों के तीनों चाबी के छल्ले मैं यहीं पे रख देता हूँ, गर्म है ये काफ़ी। इस तरीके से आपने
ये दिखा, अब दिखाइए आप हमारे व्यूअर्स को कि प्रिंटिंग क्वालिटी कितनी इनकी बेहतरीन आई है। आप देख सकते हो प्रिंटिंग क्वालिटी कितनी ज़बरदस्त आई है। उसका रीज़न ये है कि मैंने आपको बताया, सेटिंग भी आपको मैंने बता दी थी कि किस तरीके से आपको कंप्यूटर की सेटिंग वगैरह भी रखनी है, कि एप्सन मैट सेलेक्ट करना है, क्वालिटी और पेपर टाइप आपको एप्सन मैट और फिर क्वालिटी आपको आपको स्टैंडर्ड रखनी है। हाई भी रख सकते हो, उसमें कलर थोड़ा ज़्यादा आ जाता है, लेकिन आपको मैट सेटिंग पे रखे। अगर आपको एमडीएफ प्रिंट करना है तो ट्राई कीजिए उसको स्टैंडर्ड पे रखे ताकि लिमिटेड इंक इस्तेमाल हो और आपकी प्रिंटिंग भी अच्छी आए। तो देखिए मैंने ये आपको चाबी का छल्ला भी प्रिंट करके दिखाई है। अब मेरे को आप कमेंट में डाल दीजिए कि भाई मेरे को सर मेरे को इस तरीके की आपको नेक्स्ट वीडियो बनानी चाहिए जिस पे भी ज़्यादा वोट्स रहेंगे, ज़्यादा कमेंट जिस टॉपिक पे रहेंगे, मैं उस पर भी जल्द से जल्द वीडियो शेयर कर दूंगा। अगर आपको मग प्रिंटिंग की वीडियो चाहिए मैं मग प्रिंटिंग बना दूंगा। अगर आपको कुशन्स की चाहिए, बॉटल्स की चाहिए, यहाँ पे देखिए आप प्रोडक्ट मेरे पास बहुत अवेलेबल हैं, इनकी अगर सभी की आपको प्रिंटिंग वीडियो चाहिए तो आपको मिल जाएगी। अगर आपको ये जैसे हमारे ये नए स्टॉक में ऐड हुए हैं, अगर आपको इनकी भी प्रिंटिंग चाहिए तो आपको इनकी प्रिंटिंग की भी ट्रेनिंग वीडियो आपको मिल जाएगी हमारे पास रेगुलरली। अगर मोबाइल कवर की तो मैंने बनाई दी थी, मोबाइल कवर की आप अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आप मोबाइल कवर की वीडियो भी हमारे पास से हमारे यूट्यूब चैनल पे आप देख सकते हो, वो भी आपको मिल जाएगी। अगर आपको मशीन की वैरायटीज़ देखनी है, यहाँ पे हमारी मशीन की वैरायटीज़ भी अवेलेबल हैं। अगर आपको इन मशीन में से किसी भी मशीन से कोई भी प्रोडक्ट प्रिंट करने में कोई भी समस्या आ रही है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, हम जल्द से जल्द उसकी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। देखिए प्रिंटिंग आपका सेम है, प्रोसीजर आपका सेम है। अगर आप देखिए ये नॉर्मल 5 in 1 मशीन है, अगर आप हैवी ड्यूटी मशीन से प्रिंटिंग करोगे तो सिर्फ टाइम टेम्परेचर का ही फर्क आएगा, बाकी प्रिंटिंग प्रोसीजर आपका सेम है। कंप्यूटर वाला फंक्शन जो है वो भी सेम आएगा, सिर्फ टाइम और टेम्परेचर का फर्क आएगा जो इसमें अलग है और हैवी ड्यूटी वाली मशीन में अलग है। अभी आप हमें बता दीजिएगा कि अगली वीडियो किस पे बना ली है, तब तक के लिए बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप वीडियो को लाइक नहीं करते हो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट ट्रेनिंग वीडियो में। Bye bye.